Subscribe to our channel and press the bell icon. प्रिय विद्यार्थी मित्रों, छठी कविता दसवीं की, दसवीं कक्षा की छठी कविता ऐसा भी होता है, इसके पठनार्थ में आप तमाम का स्वागत है, जिसे अभिषेक अभिषेक जैन ने लिखा है। इस पठनार्थ के जो कवि है यानी अभिषेक जैन, पहले इनका परिचय ले लेते हैं। इनका जन्म उन्नीस सौ उनासी में हुआ, गिरिडीह यानी झारखंड में। अभिषेक जैन जी ने कविता, कहानी, निबंध आदि विविध विधाओं में लेखन किया है। अनुभवों पर आधारित आपकी रचनाएं विविध पत्र पत्रिकाओं में नियमित छपती रहती हैं। यानी ये लेखक बहुत ही कविता, कहानी, निबंध और विविध विधाओं में ये लिखते हैं। ये ये जो कविता है ये हाइकू नाम से आती है। ये मूलतः जापान की एक लोकप्रिय लोकप्रिय कविता है। अब ये रचना कैसी है? इसे विश्व की सबसे छोटी कविता कहा जाता है। जैसे पाँचवें दशक से हिंदी साहित्य में खुले मन से हाइकू को स्वीकार किया है। यानी हाइकू कविता पाँच सात पाँच यानी सत्रह सत्रह वर्ण के ढांचे में लिखी जाती है। प्रस्तुत प्रस्तुत विभिन्न हाइकुओं के माध्यम से कवि ने गरीबी, थकान, वृक्षों के काटने के दुष्परिणाम, अनावश्यक अह, वृद्धाश्रम के दर्द, संस्कारों के अभाव आदि विविध विषयों पर प्रकाश डाला है। यानी इसमें कवि ने क्या किया है, बहुत अलग अलग किस्म की जो विधाएँ होती है उसे एक साथ पेश करने की यहाँ पर कोशिश की है, इसकी चेष्टा की है। चलिए शुरुआत करते हैं और इसे समझने की कोशिश करते हैं। गरजे मेघ सहम कर कांपी कच्ची दीवार। अब गरजे मेघ सहम कर कांपी कच्ची दीवार, इसका अर्थात बरसात के मौसम में उमड़ घुमड़ कर बादल गरजते हैं। बादलों की ज़ोरदार गड़गड़ाहट से मिट्टी से बनी कच्ची दीवारें हिलती हिलने लगती है और यही दृश्य में आ, आ, यहाँ पर कवि ने बताने की कोशिश की है कि ये दृश्य ठीक उसी तरह होता है जैसे कोई सबल व्यक्ति अथवा कोई बहुत ही असहाय आदमी या निर्बल आदमी पर क्रोध करता हुआ आ, उस पर गुस्सा करता है या तमतमा उठता है। अब दूसरा दूसरा बंद है, रवि चढ़ाए रवि चढ़ाए निर्मल किरणों से धरा हो को अधर्य। रवि चढ़ाए निर्मल किरणों से धरा को अधर्य। अब यहाँ पर क्या कहा है, पहले पहली पंक्ति में जो गरजना है यानी बादलों का गड़गड़ाना, मेघ यानी बादल कहते हैं। अब इसमें क्या है? और सहमना, डरना, घबराना। अब यहाँ पर क्या है? रवि चढ़ाए निर्मल किरणों से धरा हो अधर्य। अब अधर्य यानी उपयुक्त द्रव्य जो होता है उसके लिए। अब धरा क्या है? धरा किसके लिए यहाँ पर उपयोग किया है? धरा के माने पृथ्वी, धरती को कहते हैं। तो रवि चढ़ाए निर्मल किरणों से, तो सूर्योदय का दृश्य कैसा होता है? अद्भुत होता है, बहुत ही निर्मल किरणें होती है। सूर्य की शुभ्र और स्वच्छ किरणें जब धरती पर पड़ती है तब ऐसा लगता है कि जैसे सूर्य इन किरणों से धरती को अधर्य चढ़ा रहा है, यानी उन्हें एक उपयुक्त द्रव्य से नहला रहा है। कवि ने यहाँ सूर्य का मानवीकरण किया है और इसे धरती धरती पर अधर्य चढ़ाते हुए दर्शाया है। अब देखेंगे तीसरी पंक्ति क्या कहती है। आके पसरी, आके पसरी थकी हारी किरण धरा की गोद में। अब यहाँ पर क्या कहते हैं कवि? आके पसरी, पसरी यानी पसरना यानी फैलना, ऐसा नहीं है कि प, प, पसरी यानी लेट गई। सूर्य अपनी किरणों के द्वारा समूचे विश्व पर अपना प्रकाश प्रसारित करता है। उसका ये कार्य धरती के आराम से चला आ रहा है। कवि किरणों और पृथ्वी दोनों का मानवीकरण करते हुए कहते हैं कि सूर्य के पास से धरती तक पहुंचते पहुंचते किरण थक गई है और वो थकी हारी आकर धरती की गोद में पसर गई है। चलो अब देखते हैं अगली पंक्तियाँ क्या कहती हैं। खुली आंखों से, खुली आंखों ने जीवन भर देखे बंद सपने। खुली आंखों ने जीवन भर देखे बंद सपने। अब इसमें क्या कहा है? इसमें कवि वर्य कहते हैं कि हमारे देश के गरीब और असहाय लोगों को ठगने वाले लोग उनसे तरह तरह के वादे करते हैं, सपने दिखाते हैं, झूठी आशाएं दिलाते रहते हैं और ये बेचारे खुली आंखों से जीवन भर वे सपने ही देखते रहते हैं जो कभी सच साबित नहीं हुए। उनके लिए सपने सपने ही रहते हैं और कभी वो सपने अपने नहीं होते, कभी पूरे नहीं होते। अब अगली पंक्ति में देखते हैं। कटते तरु उजड़ा आशियाना, कटते तरु उजड़ा आशियाना रोए पखेरू। अब यहाँ पर क्या कहते हैं कविवर्य, क्या कहते हैं? कटते तरु उजरे उजड़े आशियाना। अब ये तरु, तरु यानी पेड़, आशियाना, आशियाना यानी घोंसला, और पखेरु, पखेरु किसे कहते हैं? पखेरु कहते हैं पंछी को, पक्षी को। कटते तरु उजड़ा आशियाना रोए पखेरु, यानी वृक्षों की अंधाधुंध कटाई होने के कारण जंगल के जंगल साफ होते जा रहे हैं। इससे प्राणियों के लिए पेड़ों की छाया में मिलना भी दूभर हो गई है। पेड़ कट जाने से पेड़ों पर बने पक्षियों के घोंसले उजड़ गए हैं। बेचारे पक्षी अपना घर बार उजड़ जाने से मारे मारे रोते फिर रहे हैं।
अब देखते हैं अगली पंक्तियों का अर्थ क्या है। बच्चे पतंग बच्चे पतंग माँ बाप थामे डोर छूते गगन। अब इसमें कवि वर्य क्या कहना चाहते हैं? बच्चे बच्चे पतंग माँ बाप थामे डोर छूते छूते गगन। अब यहाँ पर गगन यानी आकाश, डोर डोर ये पतंग की जो डोरी होती है, धागा होता है, उसे कहा है यहाँ पर। और गगन यानी आकाश या आसमान। बच्चे पतंग की भांति होते हैं जिनकी डोर उनके माता पिता के हाथ में होती है। ये बच्चे आकाश की ऊंचाइयों को छू सकते हैं अगर माता पिता उस पर ध्यान दे। ये बहुत ही एक अच्छी सलाह है माता पिता के लिए कवि की तरफ से। अब देखेंगे तन माटी का फिर कैसे गुमान कद काठी का। अब यहाँ पर कवि वर्य क्या कहते हैं, जो तन है वो कैसा है, तन यानी शरीर जो है, जिस्म जो है वो कै का है, माटी का है। तो फिर गुमान क्यों कर रहा है, यानी घमंड क्यों कर रहा है, इंसान घमंड करता है ना। और फिर वो कद काठी यानी डेल डोल को देखकर, शारीरिक गठन गठन को देखकर बहुत ही ज़्यादा अब भावुक हो जाता है, अपने आप को बड़ा समझने लगता है। तो तन माटी का फिर कैसे, कैसा गुमान कद काठी का। मनुष्य को अपनी उपलब्धियों का गर्व होता है, उसे लगता है कि जो भी हुआ वो सब उसी के कारण हुआ, पर अपने आप पर घमंड करने वाला मनुष्य ये भूल जाता है कि शरीर शरीर के बल पर वो इतना गर्व करता है, वो तो एक दिन मिट्टी में मिलने वाला है, और उस मिट्टी में मिलने वाले शरीर पर क्यों गर्व करना, वो गर्व करने से उसे और रोकना चाहता है। अब अगली पंक्तियों में देखते हैं कवि वर्य क्या कहते हैं, उड़ा पखेरु उड़ा पखेरु देखता रह गया ठग सा तरु। अब यहाँ पर क्या कह रहा है, ठग सा, ठग सा का मतलब क्या है, धोखा खाया हुआ यानी ठगा हुआ सा, ऐसा भी कह सकते हैं, या फिर ठग सा। अब यहाँ पर कवि वर्य क्या कहते हैं, उड़ा पखेरु देखता रह गया ठग सा तरु। तरु यानी पेड़ को कह रहा है। पेड़ की शोभा पक्षी से होती है, पक्षी के उड़ जाने पर पेड़ खाली खाली लूटा हुआ सा रह जाता है। यानी वही रिश्ता प्राणी और तन का है, जैसे कि तन की शोभा तभी तक रहती है जब तन में प्राण होता है। तन से प्राण निकल जाने पर निर्जीव शरीर को लोग क्या करते हैं, ले जाकर या तो जला देते हैं या फिर उसे ज़मीन में गाड़ देते हैं। डाकिया चला, डाकिया चला बांटने सुख दुख भर के झोला। अब डाकिया कौन है, डाक बांटने वाला यानी पोस्टमैन। तो पोस्टमैन क्या कर रहा है, वो सुख दुख बांट कर चला जा रहा है। डाकिए के थैले में तरह तरह के पत्र होते हैं, इनमें से किसी में खुशी के समाचार तो किसी में दुख दर्द की खबर होती है। खुशी के समाचार मिलने पर लोग प्रसन्न यानी खुश होते हैं और दुख दर्द वाले समाचार होने पर गम में डूब जाते हैं। तो मनुष्य के जीवन में सुख दुख आते रहते हैं और यही प्रकृति का नियम है। और डाकिए के डाकिए के तरफ़ से ये बयान किया गया है। अब देखते हैं अगली पंक्तियाँ क्या कहती है। मैया की मैया की आई वृद्ध आश्रम से चिट्ठी, कैसे हो बेटा। अब यहाँ पर वृद्ध आश्रम किसे कहेंगे? जहाँ पर बूढ़े व्यक्तियों को ले जाकर रखा जाता है। अक्सर बच्चे अपने जो बूढ़े माँ बाप हैं उन्हें ले जाकर छोड़ देते हैं, ये बड़ी गलत बात होती है। तो मैया की आई यानी बेटा कैसा भी हो, माता के दिल में उसके लिए सदा प्यार बना रहता है। बेटे ने माँ को अपने साथ ना रखकर उसे वृद्ध आश्रम में भर्ती कराकर उससे छुटकारा पा लिया है। फिर भी माँ के दिल में ऐसे बेटे के लिए भी प्यार है और प्यार में कमी नहीं आई है। वो वृद्ध आश्रम से बेटे को चिट्ठी भेजकर उसका कुशल कुशल मंगल रहने की कामना करती है और उसकी खैर खैरियत पूछती रहती है। हो गई चोरी संस्कारों की, तिजोरी लुट गया मैं। अब यहाँ पर कवि वर्य क्या कहते हैं? अब ये तिजोरी जो है जिसमें बहुल्य बहुमूल्य सामान रखा जाता है, ये लोहे का मजबूत बक्सा होता है। लेकिन यहाँ पर क्या कह रहा है? यहाँ पर कवि कहता है कि उसकी तिजोरी की चोरी हो गई है। अब वो तिजोरी से कौन सी चोरी हो गई? संस्कारों की चोरी हो गई है। यानी मनुष्य की सबसे बड़ी जो चीज़ है वो क्या है? संस्कार है। संस्कार व्यक्ति के लिए किसी भी धन दौलत से बड़ी चीज़ है। कवि कहता है कि अगर उसके संस्कारी व्यक्ति का संस्कार ख़त्म हो जाए तो उसे अपना सब कुछ लुट गया ऐसा व्यतीत होता है, महसूस होता है। आपको ये कविता समझ में आई होगी। इसके स्वाध्याय के साथ और कृतियों के साथ हम अगले वीडियो में हाजिर होंगे। तब तक के लिए गुड बाय।